राशि मेष ओवरव्यू।
अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आप किसी परेशानी से अकेले ही लड़ रहे हैं और कोई भी आपका साथ नहीं दे रहा है, तो आप पाएंगे कि आज आपके दोस्त व परिजन आपकी हर तरह से मदद करने को तैयार हैं। मदद के लिए आप उन पर निर्भर भी रह सकते हैं। वो आपको सही सलाह ही देंगे। उनकी सलाह से आपको विषम परिस्थितियों से बाहर निकलने में मदद मिलेगी। उनको उनकी मदद के लिए धन्यवाद देना नहीं भूलना चाहिए।
राशि मेष रोमांस।
आज आपकी सहनशीलता की परीक्षा होगी। आप बेचैन व चिड़चिड़े हो सकते हैं। अपना संयम बनाए रखें। अपने साथी को कोई अपमानजनक बात ना कहें। हर विषय पर खुलकर बात करें।
राशि मेष करियर।
यदि आप बेरोजगार हैं तब आज का दिन आपके लिए शुभ समाचार ला सकता है। हो सकता है कि ये आपका वो काम न हो जिसे आपने सोचा था, लेकिन इससे आपकी स्थिति में तो सुधार अवश्य ही आएगा। इस दौरान आपको अपने आप को आगे बढ़ाने के लिए ज्ञान का अर्जन करना चाहिए।
राशि मेष फाइनेंस।
अपने काम में अपनी महारत के कारण आपको आज आर्थिक लाभ की अच्छी खबर मिलेगी। असल में आप अपनी नियोक्ता के लिए अच्छी कमाई करेंगे और बदले में वे आपको इसका इनाम देंगे। करियर और आर्थिक मामले में ये आपके लिए उपलब्धि है जिसके आप असली हकदार भी हैं। सब आपकी मेहनत से हुआ है, इसका लुत्फ उठाइए।
राशि मेष हेल्थ।
आज आप सिर दर्द और कम मानसिक ऊर्जा से ग्रस्त रहेंगे, इसलिए सावधानी बरतें। इन बीमारियों का कारण बढ़ता तनाव है जो कि आप महसूस कर रहे हैं। आप छोटी परेशानियों को सिर दर्द न बनाएं और खुद को शांत रखें। योग करें जिससे तनाव कम होगा।
राशि वृष ओवरव्यू।
लंबे समय से लटका हुआ कोई कानूनी मुद्दा आज आपके हक में रहेगा। ये मुद्दा आपको बहुत परेशान कर रहा था। अब आपकी सारी परेशानियां हल हो जाएंगी और जिंदगी सामान्य रूप से चलने लगेगी। अब आप मानसिक व भावनात्मक रूप से आगे बढ़ सकते हैं।
राशि वृष रोमांस।
आज के दिन आपको अपने साथी से प्रेम से भरपूर वो उपहार प्राप्त होगा जिसकी आपने कल्पना भी नहीं की थी और जिसके द्वारा आपका साथी आपको अपनी दिल की गहराइयों से छू लेगा। आप अपने साथी के प्यार एवं संबंध की गहराइयों को दिल से अनुभव करें और वैसा ही उनको अनुभव कराएं। यदि आप अपने रिश्तों को दिल से मजबूत बनाने की कोशिश करेंगे तो वैसा ही प्रतिकार अपने साथी से प्राप्त करेंगे। आज भरपूर आनंद लीजिए।
राशि वृष करियर।
अगर आपको अपने करियर को लेकर कोई उलझन है तो उसको सुलझाने की दिशा में कदम बढ़ाएँ। आज उन लोगों को ढूंढें जिन्होंने अपने करियर में बहुत सफलता प्राप्त की है। उनसे आपको ये समझने की कोशिश करनी चाहिए कि वो उस स्थान तक कैसे पहुँचे। उनके द्वारा किए गए चुनावों और गलतियों से आप बहुत कुछ सीख सकते हैं।
राशि वृष फाइनेंस।
आज अपनी संपत्ति के रखरखाव के लिए आपको कुछ बड़े खर्च करने पड़ेंगे। इससे बजट बिगड़ भी सकता है, लेकिन अपने कीमती घर या ज़मीन के लिए ये तो करना ही पड़ेगा। इसलिए हिचकिचाएँ मत। जैसे खर्च हो रहा है, वैसे ही देर सवेर कमाई भी हो जाएगी।
राशि वृष हेल्थ।
आज कुल मिलाकर आपकी सेहत अच्छी रहने वाली है। जिन लोगों ने व्यायाम करना बंद कर दिया है या फिर जो व्यायाम करने की सोच रहे हैं, वो लोग अब इंतज़ार ना करें, क्योंकि अब वक्त आ गया है। आज आप पूरे साहस के साथ मेहनत मंत्र को पाने में जुट जाएँगे। आज आप मानसिक तनाव से मुक्त रहेंगे और आज आपकी त्वचा बेहद चमकती रहेगी। आज लोग आपसे आपकी खूबसूरती का राज पूछ बैठेंगे।
राशि मिथुन ओवरव्यू।
आज अपने लिए बड़े सपने देखने का दिन है। आपको ज़िंदगी में क्या करना चाहिए? आज ही उन सब चीज़ों की सूची बनाएँ जो आप अपने जीवन में करना चाहते हैं। इस दिशा में किए गए प्रयास बहुत ही लाभदायक रहेंगे। आज से ही अपने जीवन के उद्देश्यों को प्राप्त करने की दिशा में काम शुरू कर दें।
राशि मिथुन रोमांस।
आज आप प्रेम की पवित्र व विशेष भावना महसूस करेंगे। ये आपको एक दुनिया में ले जाकर आपके जीवन में नई भावनाएँ व उत्तेजना भर देगा। आप महसूस करेंगे कि पहली बार प्रेम होने पर हैरानी व उत्सुकता के भाव हावी होते हैं।
राशि मिथुन करियर।
आप अपने कार्यक्षेत्र में अपनी समझ का प्रयोग करेंगे। अगर आप कोई ग्राफिक डिज़ाइनर या कलाकार हैं तो आपकी रचनात्मकता इस समय पहले से भी अधिक है। अगर आप किसी और क्षेत्र से जुड़े हैं तो भी आप अपनी चतुरता से सभी परेशानियों को हल कर लेंगे। हर तरह से जीत आपकी ही होगी और इससे आपकी संस्था को भी लाभ होगा।
राशि मिथुन फाइनेंस।
आज आपको आश्चर्यजनक रूप से पैसा मिलेगा। ये आपके किसी सहयोगी या व्यवसाय से आ सकता है। हो सकता है किसी रिश्तेदार के साथ आपकी व्यावसायिक साझेदारी हो और यह पैसा उसकी तरफ़ से आ जाए। उनका शुक्रिया अदा करें। आप दोनों एक दूसरे के लिए भाग्यशाली हैं।
राशि मिथुन हेल्थ।
आप ज़रूरत के हिसाब से अपने स्वास्थ्य में एहतियात बरतें। आपको आपका स्वास्थ्य बिगड़ा नज़र आएगा, परंतु वो सब छोटी छोटी बीमारियों के एक साथ होने के कारण है। अपने दिमाग पर इनको हावी न होने दें और सभी का उपचार एक बार में ही करें। अगर आपको बुखार है तो सिर्फ़ आराम करें और आप अपने अच्छे स्वास्थ्य को फिर से प्राप्त कर लेंगे।
राशि कर्क ओवरव्यू।
आपकी संप्रेषण कला और दृढ़ निश्चय आज आपको कई समस्याओं को हल करने में मदद करेंगे। जब आपको सफलता मिलेगी तो आप जान पाएंगे कि इन तत्वों का आपके जीवन में कितना महत्व है। आखिर आपको वो मिल ही जाएगा जो आपको चाहिए।
राशि कर्क रोमांस।
यदि आप विवाहित हैं तो अपने साथी के साथ व्यर्थ बहस न करें। ऐसा करने से आपस में संबंध बिगड़ सकते हैं। यदि विवाद हो गया है तो उसे सामान्य होने का समय दीजिए।
राशि कर्क करियर।
इस समय आपको अपने सपनों को समझकर उन्हें पूरा करने के लिए बहुत मेहनत करनी चाहिए। अगर इसके लिए आपको यात्रा भी करनी पड़े तो भी पीछे ना हटें। कार्यक्षेत्र में भी विषम परिस्थितियों का सामना करने के लिए आपको पूरी हिम्मत से काम लेना चाहिए। अपनी सकारात्मक सोच व हिम्मत के बल पर आप आसानी से इनका सामना कर सकेंगे।
राशि कर्क फाइनेंस।
आज आपको नकदी की कमी से जूझना पड़ सकता है। आपने जिस पैसे की आवक के बारे में सोचा था उसे आने में देर हो सकती है, जिसके चलते आपके कुछ भुगतान रुक सकते हैं। इसे आज ही पूरा करने के लिए प्रयत्नशील रहें, क्योंकि ये रुकावटें शीघ्र ही समाप्त हो जाएंगी। हो सकता है कि आपको किसी स्थान पर क्षमा याचना भी करनी पड़े।
राशि कर्क हेल्थ।
आज तनाव कम होने के कारण आप अच्छा महसूस करेंगे। आप स्वास्थ्य की तरफ सकारात्मक व्यवहार रखते हैं और आपकी जीवन शैली भी ठीक रहेगी। कुल मिलाकर आप अच्छा महसूस करेंगे। आप जिम जाना शुरू करें ताकि आपको लाभ प्राप्त हो सके।
राशि सिंह ओवरव्यू।
आज आपको शायद थोड़ा तनाव महसूस हो, क्योंकि आपके परिजन आपसे मदद मांगने को आएंगे। आज आपको कुछ अतिरिक्त जिम्मेदारी भी लेनी पड़ सकती है। आपको जो भी करने को कहा जाए पूरे मन से करें, क्योंकि आपका परिवार बदले में हमेशा आपकी मदद करेगा। इस समय आपके परिवार वाले शायद आपसे मदद की उम्मीद लगाए बैठे हैं।
राशि सिंह रोमांस।
अपने साथी के साथ आज के दिन आप भरपूर चटकारे लेंगे। रोजाना की तनावपूर्ण दिनचर्या से कुछ समय निकालकर साथ बैठें एवं अपने प्यार को तरोताजा कर लें। आपके शारीरिक संबंध बहुत अच्छे नहीं होंगे, तथापि साथ बैठकर कुछ मनोरंजन अवश्य करें।
राशि सिंह करियर।
आज का दिन अपना पूरा जोर लगाकर अधिकारियों को प्रसन्न करने का है। यदि इस समय पदोन्नति का काम चल रहा है और आप कड़ी मेहनत कर रहे हैं, तब निश्चय ही अच्छे परिणाम मिलेंगे।
राशि सिंह फाइनेंस।
इस समय आपको शीघ्र ही बहुत बड़ी जमीन खरीदने के अवसर मिलेंगे। यदि आप किसी बड़ी संपत्ति के लिए निवेश करना चाह रहे हैं और आपका कोई नजदीकी विश्वास पात्र मित्र आपके साथ भागीदार बनकर इस व्यवसाय में निवेश करना चाहता है, आपको इस मुद्दे पर विचार करना चाहिए, क्योंकि आपका आर्थिक भार भी कम हो सकता है एवं इस गठबंधन से आपके आपसी संबंध भी खराब नहीं होंगे।
राशि सिंह हेल्थ।
आज आपको अपनी सेहत का खास ख्याल रखना होगा। अगर आप ब्लड प्रेशर, शुगर और दिल के मरीज हैं, ये सब बीमारियां आज आपके लिए परेशानी बन सकती हैं। कोशिश करें कि आज आप आराम करें और सही खाना खाएं। अगर आप किसी परेशानी को लेकर चिंतित हैं तो सही डॉक्टर के पास जाएं।
राशि कन्या ओवरव्यू।
शैक्षणिक योग्यता बढ़ाने के लिए आज का दिन बहुत शुभ है। इस दिशा में बढ़ाए गए कदम न केवल आपकी मानसिक योग्यता को बढ़ाएंगे, बल्कि आपके व्यावसायिक भविष्य के लिए भी लाभदायक सिद्ध होंगे। आज आपकी कुछ नया सीखने की चाहत अपनी चरम सीमा पर होगी। शायद विदेश जाकर पढ़ने का ध्यान आपके मन में आ जाए। अगर ऐसा कोई अवसर मिले तो उसे हाथ से न जाने दें।
राशि कन्या रोमांस।
अगर आप किसी शादी को लेकर बातचीत कर रहे हैं तो आज का दिन आपके लिए बहुत अच्छा है। कोशिश कीजिए, सारी बाधाएं दूर हो जाएंगी। आज डेट भी फाइनल हो सकती है।
राशि कन्या करियर।
यदि आप काम के लिहाज से यात्रा करने वाले हैं तब आपकी उत्तेजना बढ़ेगी। चिंता न करें, आपकी यात्रा सफल रहेगी। आप एक अच्छा प्रदर्शन करेंगे और अपना प्रभाव जमाने में सफल रहेंगे। वे कर्मचारी जो अपने काम में मन नहीं लगा पा रहे हैं, उन्हें नौकरी बदलने के विषय में सोचना चाहिए।
राशि कन्या फाइनेंस।
आज आय के कई स्रोतों से धन आने की संभावना है। आज वह दिन है जिससे आपको लंबी अवधि के लिए किए गए पूंजी निवेश से लाभ होने वाला है। यदि आप किसी खाद्य सामग्री अथवा अनाज के व्यवसाय में हैं तो आज का दिन लाभकारी है। आप देखेंगे कि आज आपको अपने किए गए कठिन परिश्रम का फल मिलने वाला है। ये लाभ आपके अतिरिक्त कोष के माध्यम से स्वागत योग्य हो सकता है।
राशि कन्या हेल्थ।
आज आप अच्छा महसूस नहीं करेंगे। दुर्भाग्यवश आप खुद को आलसी और हतोत्साहित महसूस करेंगे। आपको पता है कि जिम जाना चाहिए, परंतु आप जाएंगे नहीं। ध्यान रखें कि आप अपना ध्यान रखें कि आप अच्छा खाएं, अन्यथा आपकी तबीयत गिरी सी महसूस होगी। आप कल से फिर व्यायाम करना शुरू कर देंगे।
राशि तुला ओवरव्यू।
आज आप अपने अधूरे सपनों को लेकर कुछ निराशा सी महसूस करेंगे। निराशा में समय व्यर्थ ना गवाएं, बल्कि ये सोचें कि आप किस तरह से अपने सपनों को पूरा कर सकते हैं। अगर आप सही तरीके से और आत्मविश्वास के साथ आगे बढ़ें तो अवश्य ही सफल हो पाएंगे।
राशि तुला रोमांस।
आज आपका दिन जोश भरा हो सकता है। कोई जो आपके लिए खास है, आपके और करीब आ सकता है। वह आपका संबंध ज्यादा गंभीर हो सकता है। ये आपको खुशी के लम्हे देगा क्योंकि आप प्यार में होंगे। आपके हित में होगा कि आप किसी भी हालत में असुरक्षा की भावना को अपने संबंध में न पनपने दें।
राशि तुला करियर।
आजीविका के क्षेत्र में आपको अच्छा परिणाम मिला है और आज आप अपनी सफलता का आनंद ले सकते हैं। आपको यात्रा करनी पड़ सकती है, जो कि आपकी सफलता का ही एक भाग है। हो सकता है कि आपको इसके लाभ अभी न दिखाई दे रहे हों, परंतु इनसे आगे आपको सफलता मिलेगी।
राशि तुला फाइनेंस।
आज का दिन आपके लिए बेहतर साबित हो सकता है। आपकी आर्थिक पूंजी में बढ़ोतरी हो सकती है। आप अपनी पूंजी को सोच समझ कर लगाएँ। जल्दी अमीर बनने की चाहत लेकर किसी बुरे व्यवसाय में न फंसें। आप अपनी पैतृक संपत्ति का दुरुपयोग न करें।
राशि तुला हेल्थ।
अपने खाने की आदतें सुधारें, क्योंकि यह वो समय है जो आपको अच्छी सेहत की ओर ले जाएगा। यह वो समय है जब आपको अच्छी सेहत और व्यायाम पर ध्यान देना होगा। इस पल को खुशी से जिएँ और जो भी ज़िंदगी में मिले उसे स्वीकारें।
राशि वृश्चिक ओवरव्यू।
आज अपने परिवार और दोस्तों की बात सुनने की बजाय अपने दिल की बात सुनें। आपके अंदर की आवाज़ आपको सही दिशा दिखाएगी। याद रखें, आप अपने आप ही खुद को इतनी दूर तक लाए हैं और अब आपको सही निर्णय लेने चाहिए।
राशि वृश्चिक रोमांस।
अगर आप किसी विवाहित व्यक्ति के साथ दुविधापूर्ण स्थिति में हैं या फिर एक से अधिक व्यक्तियों के साथ जुड़े हुए हैं तो आज सावधान रहें। अपने कदमों के बारे में काफ़ी अच्छी तरह सोच लें और फिर ठीक निर्णय लें। घास की दूसरी तरफ़ हमेशा हरियाली नहीं होती, इसलिए फैसला लेते वक्त पूरी तरह यथार्थवादी बने।
राशि वृश्चिक करियर।
आज आपको समय पर काम पूरा करने के लिए थोड़ी और मेहनत करने की ज़रूरत पड़ेगी। आलस के कारण आप पीछे रह सकते हैं। परेशान ना हों, अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा है। थोड़ी सी मेहनत करके आप फिर से अपने उसी स्थान पर पहुँच सकेंगे।
राशि वृश्चिक फाइनेंस।
आज तो सब तरफ़ से खुशी का दिन है। बहुत पहले आपने जो निवेश कर रखा था, उसका आज बढ़िया लाभ मिलने वाला है। कोई पुराना लेन देन जो आप भूल ही चुके थे, उसका भी आज आपको लाभ मिलेगा। यह अचानक ही होगा, लेकिन इस पैसे को यूँ ही खर्च मत कर दीजिएगा, बल्कि इसे बचाकर बैंक में डाल दीजिए।
राशि वृश्चिक हेल्थ।
आज आप मोटापे को लेकर परेशान रहेंगे और हार मानना चाहेंगे, परंतु अंत में आपको अपनी सोच बदलनी होगी और अच्छे स्वास्थ्य के लिए सोचना होगा। आप इससे संबंधित कुछ भी करें, आपको इसका फल शीघ्र ही मिलेगा।
राशि धनु ओवरव्यू।
आज आपका रुझान आध्यात्म की ओर रहेगा। अपने असली रूप को पहचानें और आध्यात्मिक ज्ञान को बढ़ाने की कोशिश करें। इस राह पर चलने से आपको बहुत लाभ होगा और शांति भी मिलेगी। इससे आपके स्वास्थ्य में भी सुधार आएगा।
राशि धनु रोमांस।
यदि आज आपका विवाह होने जा रहा है तो मतभेद पैदा न हो और न आपके रोमांस में कमी आए। गृह नक्षत्रों के कारण आज कुछ परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। आपसी प्रेम को बनाए रखने का प्रयास करें।
राशि धनु करियर।
आप यदि होटल या सेवा के क्षेत्र में हैं, तब आज का दिन आपके भविष्य के लिए शुभ है। भले ही ये अवसर आपको अभी लाभदायक न लगे, लेकिन लंबे समय में इससे लाभ मिल सकता है। आगे चलकर आपको महसूस होगा कि आपका लिया गया कदम सही था।
15 फरवरी 2015 राशि धनु फाइनेंस।
आज आपको शेयर बाजार में निवेश के लिए सोचना चाहिए, क्योंकि आज इससे अच्छी आमदनी के संकेत हैं। झटपट पैसा कमाकर अमीर होने की न सोचें, बल्कि सुरक्षित निवेश का विकल्प चुनें जिसमें लाभ होना निश्चित है। निवेश करने से पहले इस बात का जायजा ले लें कि इसमें जोखिम कितना है। अगर आपने आज सही फैसला लिया तो समझिए अगले दस साल में आप बड़े सुखी होंगे।
राशि धनु हेल्थ।
आज उन लोगों को आराम मिलेगा जो पेट के रोग से ग्रस्त हैं। आज आपको आपकी बीमारी का हल मिल सकता है। बस आप खाने पर ध्यान दें और इसे अपने रोजमर्रा के जीवन का हिस्सा बना लें, ताकि आपको जीवन में इसका लाभ मिले और आप जल्दी ठीक हो जाएं।
राशि मकर ओवरव्यू।
धैर्य और दृढ़ संकल्प आज आपकी पहचान रहेंगे। आपका नम्र स्वभाव व दृढ़ता आज सबका मन जीत लेंगे। और कुछ नहीं तो आपको एक ऐसा मजबूत इंसान बनाएंगे जो हर परिस्थिति को आसानी से संभाल सके।
राशि मकर रोमांस।
अपनी भावुकता में बहकर आप अपने साथी की तरफ से हतोत्साहित हो जाएंगे। हो सकता है कि आपका साथी आपकी उम्मीदों पर खरा नहीं उतरे, तब भी आपसी मतभेद भुलाकर अपने रिश्तों पर उसका प्रभाव न पड़ने दें। प्यार में ये छोटी मोटी बातें तो चलती हैं, उन्हें हंसकर टाल दें।
राशि मकर करियर।
वे जो फिल्म जगत या रंगकर्म से जुड़ना चाहते हैं, उनके लिए आज का दिन सही है। आज इसी क्षेत्र का कोई व्यक्ति आपकी मदद करने आगे आ सकता है। इस स्थिति का लाभ उठाते हुए आगे बढ़ें।
15 फरवरी 2015 राशि मकर फाइनेंस।
आज आपका दिन है। पिछले दिनों जो योजनाएं आपने बनाई, सब आज पूरी होती जाएंगी। आपकी जो जमा पूंजी है, उसमें आज और बढ़ोतरी होगी। पैसा खर्च करने की बजाय कमाने पर ध्यान लगाइए। तरक्की के लिए कुछ आधुनिक कायदे कानून भी अपनाने होंगे। पैसा कमाने के साथ साथ जिंदगी का लुत्फ उठाना भी सीखिए। जो राह आपने चुनी है, उस पर चलते रहिए। आप सही दिशा में जा रहे हैं।
राशि मकर हेल्थ।
आज आपको पेट से संबंधित कोई परेशानी हो सकती है, लेकिन इस परेशानी का हल निकल सकता है अगर आप संतुलित भोजन और स्वच्छ भोजन पर ध्यान दें। आज वह दिन है जब आपको अपने खान पान पर ध्यान रखना होगा, क्योंकि संतुलित और स्वस्थ भोजन ही पेट की बीमारी से बचा सकता है। ऐसा करने से आपको अच्छा लगेगा और आपका भोजन भी पौष्टिक रहेगा।
राशि कुंभ ओवरव्यू।
आज आप खुद को काम के बोझ तले दबा हुआ पाएंगे। ये परेशानियां काम और घर दोनों से संबंधित हो सकती हैं। आज आपको शांत रहकर अपनी प्राथमिकताएं तय करनी होंगी। पूरी कोशिश करें कि आप काम और घर दोनों में से किसी को भी नजरअंदाज ना करें। इससे सब कुछ जल्दी ही ठीक हो जाएगा।
राशि कुंभ रोमांस।
आज आप अपने किसी नए दोस्त से प्रस्ताव पा सकते हैं जो आपको उलझा सकता है। कोई भी फैसला लेना आज आपके लिए हैरत ही पैदा करेगा। निर्णय लेने में थोड़ा समय लें और अपने अंदर की आवाज को मानें।
राशि कुंभ करियर।
आज ऑफिस में आपको लोगों के विरोध को झेलना पड़ सकता है। इसे व्यक्तिगत रूप से ना लें, ये आपके फायदे के लिए ही है। इसे खुले दिमाग से स्वीकार करें। वह क्या कहा जा रहा है इसे समझने की कोशिश करें, चाहे बाद में आप उस बात से इत्तेफाक ना भी रखें। अच्छा होगा कि जो बदलाव करने को कहा जाए उसे आप मान लें।
राशि कुंभ फाइनेंस।
अभी हाल में आर्थिक मामले में लिया गया कोई निर्णय आपके लिए थोड़ा चिंता का कारण बन सकता है। आपके व्यवसाय में खड़ी हो रही कोई बाधा या चुनौती भी आपकी चिंता का कारण बन सकती है। हो सकता है आपको अभी छोटा मोटा नुकसान हो जाए, लेकिन कुछ दिनों में उसकी भरपाई भी हो जाएगी और कमाई भी। लेकिन जब तक आपकी गाड़ी ठीक से पटरी पर नहीं आ जाती, आप पैसे रुपए को खर्च करने या निवेश करने के मामले में हाथ बांध कर ही चलें।
राशि कुंभ हेल्थ।
सेहत के प्रति सावधान रहें, क्योंकि आपको बुखार हो सकता है। अगर आपको तेज बुखार है तो आराम करें और कोशिश करें कि आप कोई भी तनाव से संबंधित काम ना करें, इससे आप बीमार पड़ सकते हैं। अपना ख्याल रखकर आप जल्दी ही बीमारी से निजात पा सकते हैं।
राशि मीन ओवरव्यू।
आज आपकी खुशियों का कोई ठिकाना नहीं रहेगा। आज आप अपने परिजन अथवा दोस्तों के साथ किसी खुशी का उत्सव मनाएंगे या फिर कहीं बाहर घूमने जाएंगे। साथ गुजारे ये पल हमेशा मीठी यादों के रूप में आपके साथ रहेंगे, इसलिए आज आप खूब मजे करें।
राशि मीन रोमांस।
आज आपको एक ऐसे व्यक्ति के साथ समय बिताने का मौका मिलेगा जिससे आप आगे चलकर प्रेम संबंध बना सकते हैं। आपकी जिंदगी में रोमांस आने के लक्षण हैं, इसलिए इस समय को व्यर्थ ना गंवाएं।
राशि मीन करियर।
आज आपके सहकर्मियों द्वारा समय पर की गई मदद कार्यस्थल पर आपको किसी परेशानी से बचा लेगी। आपको सलाह है कि ऐसे ही एकजुट होकर काम करते रहें। इससे आप अपने बड़े लक्ष्यों को भी आसानी से पालेंगे। साथ ही चुनौतीपूर्ण परिस्थितियों से बाहर निकलने के लिए अपनी दृढ़ इच्छा शक्ति और सही निर्णय क्षमता का प्रयोग करें।
राशि मीन फाइनेंस।
वित्तीय प्रबंधन से जुड़े व्यवसायी अपनी कंपनी में महत्वपूर्ण पद पाने की उम्मीद कर सकते हैं। अपनी संचार क्षमता के दम पर कंपनी के लिए अच्छा लेन देन करने में कामयाब होंगे। कंपनी को आप अच्छा फ़ायदा दिलाएँगे तो ज़ाहिर है कंपनी आपका भी अच्छा ख्याल रखेगी। आप अपनी रचनात्मकता क्षमता से यह साबित कर दिखाएँ कि अगर आपको मौका मिला तो आप हर मौके को फ़ायदेमंद साबित करने की काबिलियत रखते हैं।
राशि मीन हेल्थ।
आप आने वाले समय में अस्वस्थ भोजन खाने की आदत डाल सकते हैं, इसलिए आज ही एक नया चार्ट बनाएँ और स्वस्थ जीवन शैली अपनाएँ। पाचन क्रिया से संबंधित परेशानी होने के संकेत हैं, इसलिए अपने खान पान पर नज़र रखें और ध्यान रहे कि आप हल्का सा व्यायाम ज़रूर करें। एक घंटे योग करने से आपकी सेहत अच्छी रहेगी।